दोस्तो जानवर की 8.7 विलियन प्रजाथी में जहां कुछ पालतू जानवर बहुत ही प्यारे होते हैं वही कुछ जंगली जानवर इतरे खतरनाक होते हैं कि इनसानों को देखते ही हमला बोल देते हैं इसलिए हम इनसान जंगली जानवरों से हमेशा दूर रहना ही पसंद करते हैं लेकिन जब जाने अंजाने में हमारा सामना इन जानवरों से हो जाता है तो हमारे रूम्टे खड़े हो जाते हैं कैमरे में केज ऐसे ही एनिमल एंड काउंटर देखकर आप रूमांचित हो उठेंगे तो आखिर तक बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में और आपके अपने चैनल रहसे एंड नेचर को सस्क्राइब कर पास की बने बेल के आईउन को प्रेस कर आउल पर क्लिक कर दें आकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको मिल भी रहे पांडा आटेक इन जूर साथियों पांडा को वेसे तो बहुत ही विनम्र जानवर माना जाता है ये देखने में बहुत ही खूबसूरत और प्यारे होते हैं लेकिन कई बार इंसानों की अरकतों के कारण चिरचिड़ापन की वज़े से गुस्से में हमला भी कर देते हैं अब इस दिल देला देने वाली वीडियो को ही देख ली थे इस वीडियो में एक वेक्ती जूम में पांडा के पिंजरे के पास फोटो खिचवाने के लिए एसे बेट गया जैसे कोई गार्डन में बैठा हो और वो भूल गया कि पांडा इसके करीब आ रहा है खत्रे से अंजान ये शक्स फोटो खिचवाने में वैस्त था तभी पांडा ने इस पर अचानक अमला कर दिया वह तो गनीमत रही कि महा मोजूद अन्य लोगों ने इसकी मदद कर पांडा से छुड़ुआ लिया लेकिन इन जनाब को अपनी जेकेट से हाथ धोना पड़ा खेर जेकेट गई कोई बात नहीं जान तो बज़ गई क्रोकोडाइल अटे दोस्तों इस दुनिया में हर एक माँ अपने बच्चों का खयाल रखती है और जब वह मा काफी खतरनाक हो तो कोई भी उसके बच्चे को दूर से देखने पर ही पुरी तरह डर जाएगा जी हाँ, एक मगरमच अपने बच्चे का बहुत ही अच्छे से खयाल रखती है और आपको ये जानकर हैरानी होगी पीर की छोटे बच्चे को जमीन से पानी तक वो अपने मूँ में दबा कर ले जाती है ताकि उस बच्चे को सुरक्षित रख सके एसे में एक शक्स पहुँच गए अपनी बहादूरी दिखाने और उन्हें दालाब के नारे जाकर अपने जाल में एक मंगरमच के बच्चे को पकड़ लिया दरसल ये उसे कुछ देर खिलाना चाहता था लेकिन वह बच्चा चिलाने लगा और बच्चे की फुकार सुटकर मा मंगरमच दुरत महा पहुँच देगी देज रस्तास में पिर चुली मंगरमच मा ने अपने बच्चे को बचाने के लिए उस सक्ष पर हमला कर दिया वह तो उस वक्ति ने समय रहते उसके बच्चे को छोड़ दिया और दूर भाग गया नहीं तो मा मंगरमच के स्वेक्ति के साथ फूप खेलती अब इस रोंग्टे खड़े कर देने वाले क्लिप को देखिए जिसमें एक तेनवा जंगल से दूर खाने की तलाश में एक गाउ में आ जाता है और लोगों से डर कर केले के खेत में छिप जाता है बहां मौझूद एनिमल केर डेकर तेनवे को रिस्क्यू करने का प्रयास करते ही इसलिए उसे खेत से बाहर निकालने के लिए पठाकों का इस्तमाल करते ही लेकिन तेनवा बाहर आने का नाम ही नहीं ले रहा अब आप इस ब्लू शैट वाले महाशाय को देखिए यह महाशाय समझदार बनते हुए तेनवे को डराने के लिए आग वाली लकडी को लेकर केत में जाने का प्रयास करते ही लेकिन डरा और सहमा तेनवा अपने बचाओं में उन पर हमला कर देता है जिससे बचने के लिए यह महाशाय नीचे गिर जाते है कई घंटों तक एनिमल केर टेकर अपने जान दाओ पर लगा कर तेनवे का रेस्क्यू करहिने दे है दोस्तों आपने तेनवे को गुस्से में आकर लोगों पर कमला करने वाली कई खटनाय देखी होंगी या सुनी होंगी लेकिन अब हम आपको ऐसे तेनवे से मिलवाने वाले हैं उसे पकड़ने में वन विभाग के प्रोफेशनलों के भी बसीने चुट गए थे दरशल एक तेनवे जंगल से इन दोर के रियाशी इलाके में गुस गया और एक अंडर कंस्रक्शन बिल्डिंग में छिप गया उसे पकड़ने के लिए वन विभाग ने बिल्डिंग को नेट से ढग दिया फिर भी तेनवे ने वन करमी पर अमला कर दिया जिसके बाद एरगन से इसे वेहोशी केंट इंजेक्शन दिये गए उसके बावजूद भी इसे कंट्रोल करना बेहत मुश्किल ना हाला कि इसे पकड़ दिया गया और वापस जंगल में छोड़ दिया गया हिप्पो अटे दो तो आप सभी जानते हैं कि दर्याई खोड़े कितने ज़्यादा गुसेल किसमके होते ही यह अपनी टेरिटरी में किसी को भी बरदाश्ट नहीं करते ऐसा ही हुआ जब दो शक्स अपनी वोड में बेट कर फिशिंग कर रहे थे और वोड की आवाज हिप्पो को परेशान कर रही थी तभी इप्पो ने पानी के नीचे से ही बोड को पलेटने का प्रयास किया आप देखे बोड कितनी उपर उचल गई वह तो गनी मत रही कि यह दोनों शक्स में से एक भी पानी में नहीं गिरा वरना भारी भरगम इप्पो इसका क्या करता सोच कर ही रोंग्टे खड़े हो जाते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर कमेंट जरूर करें साथ ही चैनल को सस्क्राइब करना न भूले वीडियो पूरा देखने के लिए दन्यवाद